मसालों से भरपूर एक्शन थ्रिलर वांटेड के बाद राउडी राठौर के जरिए एक्शन में अपनी महारत साबित कर चुके प्रभु देवा पिछली बार musical love story Ramaiya Vastavaiya बनाई थी, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म कोई खास करिश्मा नहीं कर पाई। एक बार फिर प्रभु देवा उसी पुराने ट्रैक पर लौटे थे, जिस पर चलकर उन्होंने बॉलीवुड में कामयाबी का स्वाद चखा था। पिछले साल प्रभुदेवा ने जब इस फिल्म को स्टार्ट किया तो फिल्म का टाइटल नमक रखा गया। शूटिंग शेड्यूल पूरा हुआ तो प्रोड्यूसर और फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी को इस टाइटल में दम नजर नहीं आया। इसके बाद प्रभुदेवा ने रैम्बो राजकुमार टाइटल के साथ शूटिंग शेड्यूल स्टार्ट किया। प्रोडक्शन कंपनी ने जब इस टाइटल को रिजर्व करने की कवायद शुरू की तो पता लगा रैम्बो टाइटल का कॉपीराइट हॉलीवुड के एक नामी स्टूडियो के पास पहले से रिजर्व है। ऐसे में प्रोडक्शन कंपनी ने बेवजह किसी झंझट में पड़ने के बजाय टाइटल को रैम्बो राजकुमार के बजाय आर राजकुमार रखने का फैसला किया। प्रभुदेवा का कहानी को ट्रीटमेंट देने का अंदाज सत्तर अस्सी के दशक में अमिताभ बच्चन के साथ कई सुपरहिट फिल्में बना चुके डायरेक्टर मनमोहन देसाई और प्रकाश मेहरा की शैली की याद दिलाती है। वांटेड और राउडी राठौड़ की तर्ज पर प्रभुदेवा ने इस फिल्म में बॉक्स ऑफिस पर बिकाऊ सभी मसालों को परोसा है। एक्शन के साथ प्रभु ने कॉमेडी और इमोशन का तड़का लगाने की कोशिश की है, लेकिन हट्टे कट्टे छः से साढ़े छः फीट लंबे गुंडों को जब शाहिद कपूर अपने एक मुक्के से हवा में उड़ाते हैं तो कुछ अजीब लगता है। बेशक रोमांटिक लवर बॉय वाली इमेज के शाहिद कपूर को इस बार अलग लुक में एक्शन और खतरनाक स्टंट करते देखना उनके फैंस को पसंद आया था। आर राजकुमार उर्फ रोमियो यानी शाहिद कपूर गुस्सैल और विद्रोही स्वभाव के साथ साथ रोमांटिक मिजाज का युवक है। रोमियो एक छोटे से गांव में आता है। इस गांव में शिवराज यानी Sonu Sood ड्रग्स का गैरकानूनी कारोबार करता है। शिवराज इलाके में नशे के कारोबार का सबसे बड़ा सौदागर बनना चाहता है। उसके रास्ते में सबसे बड़ा रोड़ा इसी धंधे में लगा माणिक परमार यानी आशीष विद्यार्थी है। एक दिन रोमियो नशे के सामान से भरा एक ट्रक अपने कब्जे में कर लेता है। दूसरी ओर शिवराज की नज़रें पहले से इसी ट्रक पर लगी हुई थी। शिवराज को जब ट्रक लूटने की खबर मिलती है तो वह गुस्से में लाल पीला होकर रोमियो से मिलता है। रोमियो से मिलने के बाद शिवराज को ऐसे सच का पता चलता है जिसे जानने के बाद वह रोमियो के साथ हाथ मिला लेता है और दोनों एक साथ धंधा करने लगते हैं। परमार की भतीजी चंदा को रोमियो चाहता है। इसी बीच शिवराज भी चंदा को चाहने लगता है। प्रेम त्रिकोण कॉमेडी और एक्शन के बीच झूलती यह लव स्टोरी एक ऐसे मोड़ पर पहुंचती है जहां रोमियो और शिवराज एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। राजकुमार उर्फ रोमियो के लीड किरदार के लिए यकीनन शाहिद कपूर ने मेहनत की है। लंबे अरसे से स्क्रीन पर रोमांटिक किरदार करते आए शाहिद कपूर ने इस बार खतरनाक और हैरत अंगेज स्टंट सीन्स के लिए ज़बरदस्त मेहनत की थी। सोनाक्षी सिन्हा को इस बार भी करने के लिए वही कुछ मिला जो वह पहले से कई बार कर चुकी हैं। दबंग की रज्जो को अब इस इमेज से बाहर निकलना होगा।
इस बार भी चंदा के किरदार में सोनाक्षी ने वही किया जो राउडी राठौड़, सन ऑफ सरदार जैसी कई मसाला फिल्मों में पहले ही कर चुकी हैं। Sonu Sood अपने किरदार में सौ फीसदी खरे उतरते हैं। लंबे अरसे बाद स्क्रीन पर नजर आए आशीष विद्यार्थी कम फुटेज मिलने के बावजूद अपने किरदार के साथ न्याय करते हैं। प्रभुदेवा ने एक बार फिर साबित किया कि एक्शन और मसाला फिल्में बनाने में उन्हें महारत हासिल है। इस फिल्म से शाहिद से कई हैरत अंगेज, बेहद खतरनाक एक्शन सीन प्रभुदेवा जैसे एक्शन डायरेक्टर ही करा सकते हैं। गुजरात और मध्य प्रदेश की बेहतरीन आउटडोर लोकेशन के साथ कैमरामैन से प्रभु ने बेहतर काम लिया है। हालाँकि ज़्यादा एक्शन डालने के चलते प्रभु स्क्रिप्ट के साथ इंसाफ नहीं कर पाए। संगीत रिलीज से पहले फिल्म के दो गाने गंदी बात और साड़ी के फालसा यंगस्टर की जुबा पर था। आर राजकुमार का नाम तीसरी बार बदला गया था। पहले इसका नाम नमक रखा गया था, फिर रैम्बो राजकुमार। रैम्बो हॉलीवुड की एक लोकप्रिय फिल्म श्रृंखला रही है और इस नाम से वे किसी को भी फिल्म नहीं बनाने देते। जब यह बात आर राजकुमार के निर्माताओं को पता चली तो उन्होंने फिल्म का नाम बदल दिया। इसे कुछ लोग आर राजकुमार कह रहे हैं और कुछ लोग आर राजकुमार। यह एक typical romantic action love story है जिसे प्रभुदेवा ने निर्देशित किया है। प्रभुदेवा मसाला एंटरटेनमेंट के लिए जाने जाते हैं और बड़े सितारों के साथ उन्होंने धमाकेदार सफलता हासिल करने वाली फिल्म बनाई है। शाहिद कपूर पर फ्लॉप एक्टर का लेबल चस्पा था और देखने वाली बात तो यह थी कि इस बार कामयाब निर्देशन भारी पड़ता है या फ्लॉप एक्टर। शाहिद कपूर ने राजकुमार नामक किरदार निभाया है। वह विद्रोही, भावुक और लड़ाकू है, जो एक पल में अच्छा नजर आता है तो दूसरे पल में खतरनाक। Sonakshi Sinha ने चंदा की भूमिका निभाई है। वह अफीम का व्यवसाय करने वाले मणिक परमार की भतीजी है। भारतीय सौंदर्य से ओतप्रोत चंदा का व्यक्तित्व बेहद मजबूत है। बीहड़ और धूल से सने क्षेत्र में यह कहानी सेट है, जहां अफीम के खेत हैं और कानून न्याय को ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती। इस कहानी में साजिश, रोमांच और मनोरंजन है।
अगर आपका डब्बा वाला आपके हफ्ते में हर दिन एक ही करी दे तो आपको कैसा लगेगा? निश्चित रूप से कुछ दिनों बाद आप अपने जीवन की सांसारिक नीरसता से चिढ़ जाएँगे। आजकल ज़्यादातर बॉलीवुड फिल्म निर्माताओं के साथ ऐसा ही है। वो क्यों नहीं समझते कि वही पुरानी विस्की को नई बोतल में परोसने से वह नई नहीं हो जाएगी। उस हफ्ते पेशकश आर राजकुमार कुछ अलग नहीं थी। वास्तव में उस नई फिल्मों में कोई भी हो सकती है जिन्हें आप पहले ही देख चुके हैं। चेन्नई एक्सप्रेस के खलनायक के साथ लड़का लड़की लड़ाई और वांटेड का मुखबिर बनने वाला लड़का अभी भी हमारे दिमाग में ताज़ा है। फिर दोनों को मिलाकर दूसरा क्यों दिया जाता है? उसके अलावा आंध्र प्रदेश के पावन खेतों को तेलुगु फिल्मों में अरबों बार दिखाया गया है, तो बॉलीवुड फिल्म के लिए उसी स्थान को क्यों चुना गया? सच कहूँ तो फिल्म में सबसे बड़ी कमी आश्चर्य तत्व की कमी है। आप केवल तभी हैरान होते हैं जब मुकुल देव सामने आते हैं और शाहिद कपूर के साथ अपनी दोस्ती का खुलासा करते हैं। एक और बड़ी बाधा कॉमेडी है। निर्देशक ने अपनी किताब में मजाकिया हड्डियों को गुदगुदाने के लिए तरकीब आजमाई है, लेकिन वह औंधे मुँह गिर जाता है। अप्रेरक, अक्सर अनाड़ी और भ्रमित करने वाले कॉमेडी दृश्य आपने देखने और भी कठिन बना देते हैं। कॉमेडी दृश्यों में पुराने चुटकुले और कई अन्य दयनीय प्रयास हैं जो आपको थोड़ा भी नहीं गुदगुदाते हैं। आतर्किक एक्शन सीक्वेंस और स्टंट जो कई बार फिजिक्स के सभी नियमों को धाता बता देते हैं, जो आपको सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि आपके घर की दीवारें वास्तव में ईंटों और पत्थरों से बनी है या नहीं। सौ करोड़ रुपए से अधिक की कमाई करने वाली फिल्में बनाने की जल्दी में प्रभुदेवा ने अपना स्पर्श खो दिया है। वह रमैया वस्तावैया के बाद साल का दूसरा नो ब्रेनर लेकर आए हैं। उनकी पिछली फिल्मों की तरह यह भी चुटकी भर दक्षिण मसालों से भरी हुई है। कहानी एक छोटे से गांव में आधारित है, जहां दो ड्रग माफिया Sonu Sood और आशीष विद्यार्थी एक अफीम कारोबार के एकमात्र सरगना बनने के लिए आपस में लड़ रहे हैं। Sonu Sood के लिए काम करने वाले और आशीष विद्यार्थी की भतीजी के प्यार में पड़ने वाले राजकुमार यानी शाहिद कपूर की इतनी ताकत है कि वह अकेले ही सौ गुंडों से पंगा ले सकता है। हालांकि फिल्म में सबसे अच्छी बात यह है कि शाहिद अभिनय में वापस आ गए हैं। अभिनेता ने उसी तीव्रता का प्रदर्शन किया जैसा उन्होंने कमीने में किया था और यही बचकाना आकर्षण जब we met में प्रदर्शित किया था। Sonu Sood अच्छे हैं क्योंकि उन्होंने अपने दबंग एक्ट को बेहतर करने की कोशिश की, लेकिन ज़्यादा गुंजाइश नहीं थी। फिर भी उन्होंने अन्य लेखक निर्देशकों को उनके बारे में सोचने के लिए काफ़ी अच्छा किया, जैसे वे एक खलनायक के चरित्र को लिखते हैं। किसी भी गाने में कोई भी बैकग्राउंड डांसर सोनाक्षी सिन्हा का किरदार निभा सकता है और शाहिद जब कहते हैं तो गलत नहीं है। तेरा वजन देखा है, ये आपको वास्तव में लगता है कि हाँ वह एडजस्ट कर रहा है। यह समय है कि वह नई भूमिकाओं के साथ प्रयोग करना शुरू कर दें, क्योंकि वह लगातार एक ही भूमिका को बार बार करती रही हैं। और एक टिप, सोना कृपया एक जिम ज्वाइन करें। फिल्म का संगीत अच्छा है, कुछ समय के लिए चार्ट पर हो सकता है, लेकिन इसमें बहुत सारे गाने हैं। निर्देशक यह क्यों नहीं समझते कि अगर वह पाँच पाँच मिनट के पाँच पाँच गीत डालना चाहते हैं तो वह एक अलग संगीत वीडियो भी बना सकते हैं और दर्शकों को अतिरिक्त आधे घंटे का समय दे सकते हैं। और उनकी शादी के दिन किसका आइटम नंबर है। यदि आप दक्षिण फिल्मों के डाई हार्ड फैन हैं या उनके बिना दिमाग वाले पार्ट बॉयलर हिंदी रीमेक के बड़े प्रशंसक हैं तो इस फिल्म के लिए जाएं और एक अच्छा समय बिताएं।
राजकुमार यानी शाहिद कपूर एक एमएलएस विंग बॉय है, जो एक ड्रग बिजनेसमैन शिवराज यानी Sonu Sood के लिए काम करता है। उसका लेटेस्ट मिशन है मानिक परमार यानी आशीष विद्यार्थी नाम के राइवल डीलर को ख़त्म करना। लेकिन राजकुमार की लाइफ उस टाइम पूरी तरह से बदल जाती है जब उसकी मुलाकात एक ब्यूटीफुल और एजुकेटेड गर्ल चंदा यानी सोनाक्षी सिन्हा से होती है। राजकुमार नहीं जानता कि चंदा एक अनाथ लड़की है, जिसे उसके अंकल मानसिक परमार ने पाला है। छोटी मोटी लड़ाई के बाद चंदा भी राजकुमार के प्यार में डूब जाती है। अब दोनों चंदा और राजकुमार को अगर अपने प्यार की मंजिल पानी है तो उन्हें मानिक और शिवराज के ड्रग बिजनेस को तबाह करना होगा, जिसे मलेशिया में बैठा एक माफिया डॉन आजिद टाका यानी श्रीहरि कंट्रोल करता है। पर जरा जरा सी बात पर मुसीबतों से टकरा जाने का दम रखने वाला आर राजकुमार अपने प्यार के लिए इस तूफान से भी टकरा कर अपने प्यार को हासिल करने का फैसला कर लेता है। फिल्म फुल मसाला एंटरटेनमेंट है। इसमें शाहिद कपूर का प्रभुदेवा टच पर फेक डांस है, तेज तर्रार स्टंट हैं और चालू डायलॉग्स हैं। फिल्म का म्यूजिक सभी को पहले ही पसंद आ रहा है। इसमें बड़ी बात है कि शाहिद को इस समय एक हिट की ज़रूरत थी और इसके लिए उन्होंने मेहनत भी की थी। प्रभुदेवा का डायरेक्शन एज यूजुअल फिल्म की स्पीड बनाए रखता है। प्रभुदेवा निर्देशित वांटेड से ऐसी फिल्मों की शुरुआत हुई थी। प्रभुदेवा निर्देशित आर राजकुमार इसी कड़ी की ताज़ा फिल्म है। इस बार शाहिद कपूर को उन्होंने एक्शन हीरो की छवि दी है। मासूम, रोमांटिक और भोले दिखने वाले शाहिद कपूर को खूंटी दाढ़ी देकर रफ टफ बनाया गया है। एक्शन के साथ डांस का भड़कदार तड़का है। शाहिद कपूर निश्चित ही सिद्ध डांसर हैं। एक्शन और डांस दोनों में शाहिद कपूर जी तोड़ मेहनत दिखती है। ऐसी फिल्मों के प्रशंसक दर्शकों को आर राजकुमार मनोरंजक लग सकती है, लेकिन लोकप्रियता की संभावना के बावजूद इस फिल्म की सराहना नहीं की जा सकती। फिल्म में थोड़ा प्यार और बहुत ज़्यादा मार है। फिल्म का हीरो अलग अलग दृश्यों में साइलेंट हो जा नहीं तो वायलेंट हो जाऊंगा दोहराता है। नायक सिर्फ बोलता ही नहीं, मौका मिलते ही वह वायलेंट भी हो जाता है। नायक के चरित्र को इसी रंग में गढ़ा गया है। उसके चेहरे पर प्रेम से अधिक गुस्से का भाव है। उसकी आंखों में रोमांच नहीं, वायलेंस टपकता है। लहूलुहान चेहरा लिए दिल में उबलते नायक का लक्ष्य नायिका को हासिल करना है। फिल्म के एक दृश्य में बुलशिट शायरी का आनंद लिया गया है। आर राजकुमार का मनोरंजन कुछ उसी स्तर का है। प्रचलित खामियों के बावजूद इस फिल्म में शाहिद कपूर और सोनाक्षी सिन्हा दोनों की प्रतिभाओं के नए आयाम दिखते हैं। पर्दे पर दोनों की झिझक खत्म हुई है। उन्होंने अपनी भूमिकाएं जिम्मेदारी से निभाई हैं। सोनाक्षी सिन्हा के नृत्य में गति और मादकता आ गई है। शाहिद कपूर भी कैमरे के आगे अधिक सहज दिखे हैं। सोनू को अच्छा अवसर मिला है। लंबे समय के बाद आशीष विद्यार्थी को पर्दे पर देखना सुखद लगता है, लेकिन घिसी पिटी भूमिका में उनका लौटना दुखद था। फिल्म के गीत मुख्य रूप से नृत्य के लिए ही रखे गए हैं। इन गीतों पर शाहिद कपूर और सोनाक्षी सिन्हा का झूमना फिल्म के वायलेंस की फील को थोड़ा कम करता है।
गीतों के शब्द चालू किस्म के हैं। हॉल से निकलने पर गंदी बात, गंदी बात कानों में बजता रहता है। उन दिनों मुझे यह महसूस हो रहा था कि स्थानीय मल्टीप्लेक्स भी टाइम मशीन के रूप में दोगुना हो रहा है। आप उसमें कदम रखते हैं और सीधे 1980 के दशक में पहुँच जाते हैं, अन्यथा हिंदी सिनेमा के सबसे खराब दशक के रूप में जाना जाता है। दो हफ़्ते पहले यह सिंह साहब द ग्रेट थे और अब यह आर राजकुमार हैं। हालाँकि यह फ़िल्म उनसे बेहतर है, क्योंकि कम से कम निर्देशक प्रभु देवा और प्रमुख व्यक्ति शाहिद कपूर इस पुराने मसाले मिश्रण के लिए कड़ी मेहनत और दृढ़ता का विश्वास लाते हैं। आर राजकुमार स्पष्ट रूप से प्रभु देवा की पहली गैर रीमेक हिंदी फ़िल्म है, लेकिन आपने यह सब पहले देखा है। एक संवाद बोलने वाला नायक, उसकी सिग्नेचर लाइन है, साइलेंट हो जा वरना मैं वायलेंट हो जाऊँगा। मिश्रित विदूषक खलनायक और एक नायिका चंदा जिसे सोनाक्षी सिन्हा ने निभाया है, जो उन सभी के बीच उलझ जाती है। ईमानदारी से कहूँ तो मैं कोशिश करता हूँ कि हिंदी फ़िल्मों में महिला किरदारों के साथ अच्छा या बुरा बर्ताव ना किया जाए, क्योंकि तब मैं किसी भी चीज़ का आनंद नहीं ले पाता। लेकिन आर राजकुमार प्रफुल्लित उद्यम रूप से प्रतिगामी है। राजकुमार चंदा का पीछा करता है। जब वह उसे थप्पड़ मारती है तो वह अवसर पाकर उसके हाथ को चूमने के लिए कोशिश करता है। वह चुपके से उसे शयनकक्ष में प्रवेश कर लेता है और उसे परिवर्तन देखता है और अविश्वसनीय रूप से उसे लॉलीपॉप कहता है। इसमें से कोई भी बात उसे गुस्सा नहीं दिलाती, इसके बजाय उसे उससे प्यार हो जाता है। खलनायक जो उसके साथ भी उलझा हुआ है, कहता है, तुम हमारे बगीचे का सबसे सुंदर फूल हो और उसे शादी करने पर ज़ोर देता है। यहाँ तक कि वह अपनी शादी की रात को कैसे निचोड़ेगा, इसका विस्तृत वर्णन भी देता है। कहानी बहुत ही कमज़ोर और ज़ोर शोर से है, क्योंकि जब नायक प्यार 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 नहीं कर रहा है तो वह मार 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 और पुरुष भौतिकी के हर नियम को धता देते हुए सभी दिशाओं में उड़ा रहे हैं। कुछ गाने आकर्षक हैं और फ़िल्म में लगभग ढाई वास्तविक मज़ेदार पल हैं। प्रेमालाप की शुरुआत में जब चंदा राजकुमार को उसकी लंबाई की कमी के बारे में ताना मारती है तो वह प्रतिकार करता है, तेरा वज़न देखा है तो भी स्टेडियम कर रहा हूँ। लेकिन यह वास्तव में आपको इस धमाकेदार फ़िल्म में समायोजित करने के लिए पर्याप्त नहीं है। मसाला फ़िल्मों की भरमार थी और व्यावहारिक रूप से सभी प्रमुख नाम उस साल मसालाथॉन में शामिल हुए थे। एक नज़र डालें शाहरुख खान चेन्नई एक्सप्रेस, रणबीर कपूर बेशरम, अजय देवगन हिम्मतवाला, अक्षय कुमार बॉस, संजय दत्त जिला गाजियाबाद पुलिसगिरी, सनी देओल सिंह साहब द ग्रेट और सैफ अली खान बुलेट राजा। अफसोस की बात है कि इनमें से अधिकांश फ़िल्मों को सिने स्टार द्वारा लाल झंडा दिखाया गया, जिसमें सनकियों को यह विश्वास हो गया कि यह 1980 के दशक की फार्मूलों के लिए सड़क का अंत है। लेकिन एक विचारधारा भी है जो दृढ़ता से महसूस करती है कि मसाला एंटरटेनर कभी भी फ़ैशन से बाहर नहीं होंगे।
अच्छे काम करते बुरे धूल खाएँगे। प्रभुदेवा ने वांटेड के साथ बॉलीवुड में मसाला शैली को पुनर्जीवित किया। इसके बाद में मनोरंजन करने वाले की भरमार हो गई। दर्शकों के लिए उन्होंने जो कुछ भी पेश किया, उससे विचलित न होकर प्रभुदेवा ने एक के बाद एक देसी मनोरंजक फिल्मों को फलदायी रूप से तैयार और मंथन किया। इस बार अभिनेता, कोरियोग्राफर, निर्देशक शाहिद कपूर के साथ एक ऐसी कहानी सुनने के लिए आए थे जो ग्रामीण इलाकों में सेट है। फर्क सिर्फ इतना है, प्रभुदेवा के पिछले प्रयासों की तरह राजकुमार एक दक्षिण भारतीय हिट का रीमेक नहीं है। मजे की बात है कि कुछ हफ्ते पहले शाहिद कपूर ने राजकुमार संतोषी के साथ एक मनोरंजन फटा पोस्टर निकला हीरो फिल्म के लिए एक टीम बनाई और कई लोग उस फिल्म और इस फिल्म आर राजकुमार के बीच समानताएं बना रहे हैं। सच नहीं, अब अगले प्रश्न पर क्या यह एक मानक मसाला फिल्म की प्रकृति है या इसमें और भी कुछ है? इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि शाहिद मसाला स्पेस में कितने प्रभावशाली हैं। क्या वह पर्याप्त रूप से प्रेरक और अस्वस्थ करने वाला दिखता है, बड़े पैमाने पर अनुकूल संवादों को तेज करता है और दर्जनों बदमाशों को मारता है, जैसे हम मक्खियों को मारते हैं। राजकुमार यानी शाहिद कपूर जो एक ड्रग डीलर शिवराज यानी Sonu Sood के लिए काम करता है, को प्रतिद्वंदी ड्रग डीलर आशीष विद्यार्थी को खत्म करने का काम सौंपा जाता है। उससे पहले उसकी नज़र चंदा यानी सोनाक्षी सिन्हा पर पड़ती है और उसे उससे प्यार हो जाता है। राजकुमार इस बात से अनजान है कि विद्यार्थी चंदा के चाचा हैं। इस बीच शिवराज भी चंदा के झांसे में आ जाता है। यह विद्यार्थी के साथ शांति बनाता है और चंदा से शादी करने की इच्छा व्यक्त करता है। युद्ध की रेखाएँ खींच दी गई हैं। मसाला मनोरंजनकर्ता दर्शकों को नायक के सुपर हीरो गुणों पर विश्वास करने के लिए मजबूर करने वाले हैं। उसे वास्तव में एक हरफन मौला होना चाहिए। भावना, रोमांस, गायन, नृत्य और फ्लेक्स मांसपेशियों जब आवश्यक हो। प्रभुदेवा हमें मुख्य व्यंजन परोस रहे हैं, हालाँकि नए अवतारों और संशोधनों में सफलतापूर्वक है। अपनी पिछली फिल्म रमैया वस्तावैया की तरह प्रभुदेवा ने आर राजकुमार में फिर से रोमांस पर जोर दिया है, जिसमें एक्शन सोने पर सुहागा है और इसे एक रोमांटिक फेयर के रूप में प्रस्तुत करते हुए प्रभुदेवा ने आर राजकुमार को एक संपूर्ण मनोरंजन करने के लिए हल्के फुल्के क्षणों और चार्ट बस्टिंग संगीत का भी पैकेज दिया है। आर राजकुमार के पास वह सब कुछ है जो होई पलोई असामान्य मनोरंजन में देखता है। समस्या इस तथ्य में निहित है कि मसाला फिल्मों की अधिकता होने के कारण वास्तव में आगे क्या होने वाला है, इसका अनुमान लगाया जा सकता है। कहानी को मौत के घाट उतार दिया गया है, पटकथा आविष्कार से बहुत दूर है और सब कुछ पारंपरिक लगता है। निश्चित रूप से कुछ क्षण आपको कार्यवाही से बांधे रखते हैं, लेकिन कमजोर कथानक और कमजोर पटकथा खेल बिगाड़ देती है। राजकुमार के ताश के पत्तों की तरह गिरने का एक और कारण कास्टिंग है। हालाँकि शाहिद कपूर ने वास्तव में अच्छी तरह से अभिनय किया है, लेकिन उन्हें सलमान खान की दबंग और अक्षय कुमार के राउडी राठौड़ के समान क्षेत्र में रखना विश्वास से दूर दिखता है।
उसे Sonu Sood और आशीष विद्यार्थी के नेतृत्व में खलनायकों की एक सेना से लड़ना और उन्हें लुगदी में बदलना मसाला परिदृश्य में भी पूरी तरह से दूर की कौड़ी लगती है। संक्षेप में, शाहिद घर पर हैं जब उसे गाना गाना है और सोनाक्षी सिन्हा के साथ रोमांस करना है, लेकिन जब उसे एक सुपर हीरो के रूप में अभिनय करना है तो वह आश्वस्त करने से बहुत दूर है। प्रभुदेवा ने हमेशा मसाला शैली में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है और यही कारण है कि उन्हें मनोरंजन के बादशाह का लेबल दिया गया है। लेकिन एक पंख प्रकाश अवधारणा और पूर्वानुमेय गोइंग ऑन मनी के रूप में कार्य करते हैं। जैसा कि मैंने पहले कहा, कुछ सीक्वेंस क्षण आपको चौकस रखने में कामयाब होते हैं, लेकिन वे बहुत कम हैं। एक निगल एक गर्मी नहीं बनता है। संवाद भी उपयोगी हैं। कुछ तर, कुछ चतुर पंक्तियों को कथा में एकीकृत किया गया है। प्रीतम चार्ट बस्टिंग स्कोर देता है। गंदी बात, साड़ी के फालसा और मत मारी आकर्षक गाने हैं और पहले दो गाने विशेष रूप से पहले ही श्रोताओं को पसंद आ चुके हैं, लेकिन कड्डू कटेगा राउडी राठौर आर्य प्रीतम प्यारे के आइटम सॉन्ग की याद दिलाता है, जबकि रोमांटिक ट्रैक धोखाधड़ी सामान्य है। एक्शन सीक्वेंस हालाँकि अच्छी तरह से और ऊर्जा से भरपूर हैं, उसी सांचे में आते हैं जैसे हमने कई मसाला एंटरटेनर्स में देखे हैं। शाहिद कपूर को एक जन हितैषी किरदार निभाने का मौका मिलता है और वह इसे अपना सर्वश्रेष्ठ साथ देते हैं। एक असाधारण नेतृत्व और भाव ही बहुत आगे से व्यक्त करता है, लेकिन जैसा कि मैंने पहले बताया, जब खलनायकों की सेना से लड़ने की बात आती है तो वह वास्तविकता से दूर दिखता है। ऐसा लगता है कि सोनाक्षी सिन्हा दोहराई जा रही हैं और उन्हें खुद को फिर से बदलने की ज़रूरत है। Sonu Sood के लिए ठीक वैसा ही है जो बिना किसी प्रयास के अनिवार्य खलनायक की भूमिका निभाते हैं। असरानी लगभग ठीक हैं। आशीष विद्यार्थी ने पूरे अकल की भूमिका बखूबी निभाई है। मुकुल देव पास करने योग्य हैं। श्रीहरि को पर्याप्त गुंजाइश नहीं मिलती है। कुल मिलाकर आर राजकुमार काम नहीं करता। यह प्रभु देवा की अब तक की सबसे कमज़ोर हिंदी फिल्म है। यदि आपको रोज़ एक ही तरह की डिश खाने को मिले तो आपको कैसा लगेगा? आप शुरू में एक दो बार तो इसे पसंद कर सकते हैं, मगर कुछ दिन बाद आप इससे बोर और इरिटेट हो जाएँगे। लगभग हर दूसरे हफ्ते बॉलीवुड फिल्म मेकर एक ही टेस्ट की फिल्में परोस रहे हैं, जिसमें दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। कुछ इसी तरह की फिल्म है उस हफ्ते रिलीज हो रही आर राजकुमार की। इस फिल्म में भी आपको ठीक उसी तरह के प्लॉट, एक्शन और रोमांस के सीन देखने को मिलेंगे जैसी आप आज से पहले सैकड़ों बार देख चुके होते हैं।
आर राजकुमार में किसी भी सरप्राइज एलिमेंट का न होना निराश करने का सबसे बड़ा कारण है। कोई भी आसानी से पूरी फिल्म की भविष्यवाणी कर सकता है कि इसमें आगे क्या होने वाला है। वैसे इस फिल्म के लिए प्रभुदेवा को ब्लेम भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि वह इससे पहले अक्षय कुमार के साथ ऐसी ही एक फिल्म राउडी राठौड़ बनाकर 100 करोड़ से ज़्यादा कमाई कर चुके हैं। प्रभुदेवा के अन्य फिल्मों की तरह ही इस फिल्म में भी साउथ का पूरा टच देखने को मिलता है। तेज़ी से आगे बढ़ती फिल्म, क्वार्की आइटम नंबर और ऐसा हीरो जो किसी को भी मार सकता है, ऐसी सभी चीज़ें इसमें आपको देखने को मिलेंगी। फिल्म एक गांव के सेट पर आधारित है, जहां दो ड्रग माफिया खुद को पूरे क्षेत्र का किंग बनाने के लिए एक दूसरे को मारने के लिए लड़ रहे हैं। फिल्म में राजकुमार की भूमिका में शाहिद कपूर इनमें से एक माफिया के लिए काम करता है, जो बहुत ही बहादुर और एक बार में सौ से ज़्यादा गुंडों को मार सकता है। हालांकि वह एक दूसरे माफिया की भतीजी से प्यार करने लगता है। फिल्म में दूसरी निराशा करने वाली चीज़ है इसकी कॉमेडी। फिल्म में डायरेक्टर ने लोगों को हंसाने की पूरी कोशिश की है, लेकिन वह इसमें पूरी तरह से फेल हो गए। फिल्म में कुछ अनकॉन्शियस सीन भी हैं जो कई बार दर्शकों की परीक्षा लेते हैं, जो आपको कुछ ज़्यादा ही अजीब लग सकते हैं। एक दुबले पतले शरीर के साथ शाहिद कपूर इस भूमिका के कुछ अजीब से दिख रहे हैं। कुछ सीन तो विश्वास करने के लायक नहीं हैं, जिनमें एक दुबला पतला लड़का अपने से तीन गुना ज़्यादा शक्तिशाली गुंडों को पीट रहा है। फिल्म में उनमें परफॉर्मेंस को देखकर कहा जा सकता है कि वह इससे अच्छा काम भी कर सकते थे। सोनाक्षी सिन्हा लगभग हर फिल्म में अपनी पहली फिल्म दबंग की तरह ही का किरदार निभा रही हैं। अब वक्त आ गया है कि वह अपने किरदार में कुछ प्रयोग करें, नहीं तो वह कुछ फिल्मों की ही वंडर बनकर रह जाएंगी। Sonu Sood ने अपने अभिनय से ज़रूर प्रभावित किया है। वह विलन के रूप में डायरेक्टरों की पहली पसंद बनते जा रहे हैं। इस फिल्म की म्यूजिक काफ़ी इम्प्रेसिव है और आपके प्ले लिस्ट में कुछ दिनों तक रहने की क्षमता रखती है। गंदी बात और साड़ी के फालसा पहले से ही यंगस्टर के बीच में अपनी जगह बना चुके थे। फिल्म में बहुत सारे ऐसे गाने भी हैं जो सिर्फ फिल्म की लेंथ बढ़ाने के लिए हैं। हालांकि यदि आप नो ब्रेनर फिल्म के बड़े फैन हैं तो हम आपको सजेस्ट करेंगे कि आप ये फिल्म एक बार ज़रूर देखें। एक डायरेक्टर का करियर बॉलीवुड में सरपट दौड़ रहा था। उसने वांटेड और राउडी राठौर जैसी बड़ी हिट फिल्में दी। वह सेफ गेम खेल रहा था और मसाला फिल्में दे रहा था, लेकिन इसी बीच उसे एक कदम से अंतर्ज्ञान की प्राप्ति हुई कि उसे नए और जवां सितारों के साथ काम करना चाहिए। उसने पहले एक प्रोड्यूसर के बेटे को रमैया वस्तावैया के जरिए लॉन्च करने की असफल कोशिश की, तो इस बार उन्होंने लंबे समय से बाद पिट रहे हीरो को बॉक्स ऑफिस का रोमियो बनाने के चक्कर में अपनी किरकिरी करवा ली। यह डायरेक्टर और कोई नहीं, अपने डांसर और डायरेक्टर प्रभु देवा हैं। उनकी फिल्म आर राजकुमार को किसी बड़े चमत्कार की उम्मीद बेमानी निकली। फिल्म में रोमियो यानी राजकुमार शाहिद कपूर और चंदा यानी सोनाक्षी सिन्हा की प्रेम कहानी है।
राजकुमार एकदम टपोरी छाप बंदा है। लड़की को पटाने के लिए हर छिछोरी हरकत करता नजर आता है। राजकुमार माफिया के साथ काम करता है। माफिया भी उसकी बंदी से प्यार करने लगता है और फिर प्यार की खातिर जंग। बहुत ही स्वाभाविक सी स्टोरी है, कोई सरप्राइज फैक्टर नहीं है और लगता है कि प्रभुदेवा कहानी के मामले में इस बार गंदी बात कर बैठे हैं। फिल्म में बेसिर पैर की हाँक रहे हैं। शाहिद कपूर एक्शन में जमते नहीं हैं और अपना सब कुछ झोंकने के चक्कर में वो कुछ लाउड हो गए हैं। सोनाक्षी सिन्हा के साथ शाहिद कपूर की जोड़ी जमती नहीं है। शाहिद अच्छा डांस करते हैं, एक्टिंग भी ठीक करते हैं, लेकिन कहानी लचर है, कुछ भी नया नहीं है, सिर्फ मसाला के चक्कर में भरपूर झोल है। ऐसा लगता है कि कई हिट फिल्मों को मिलाकर एक फिल्म बना दी गई है। सोनाक्षी सिन्हा दबंग, राउडी राठौर के ही अपने किरदारों को आगे बढ़ाती दिखती हैं। Sonu Sood भी विलन के रोल में अब काफ़ी स्टीरियोटाइप लगने लगे हैं। शाहिद कपूर की बॉक्स ऑफिस पर रेटिंग डाउन ही है। प्रभुदेवा का करिश्मा भी पिछली फिल्म में नहीं चल सका। सोनाक्षी सिन्हा की पिछले हफ्ते बुलेट राजा रिलीज हुई थी, तो इस बार आर राजकुमार उनकी ओवरडोज हो सकती है। फिल्म का बजट 40 करोड़ रुपए के आसपास बताया जाता है। इस आंकड़े को हासिल करना कोई आसान काम नज़र नहीं था। वो लोग जिन्हें शाहिद पसंद हैं, साउथ टाइप एक्शन फिल्में लाइक करते हैं, एक दो अच्छे गाने सुनने के शौकीन हैं, उनके लिए यह फिल्म हो सकती है, वरना यही कहेंगे कि प्रभुदेवा फाल नहीं लगा सके। फिल्म आर राजकुमार की कहानी घूमती है अफीम के दो माफियाओं Sonu Sood और आशीष विद्यार्थी के बीच और नायक शाहिद कपूर काम करते हैं Sonu Sood के साथ। शाहिद कपूर को प्यार हो जाता है सोनाक्षी सिन्हा से, जो भतीजी है आशीष विद्यार्थी की, लेकिन उन्हें पाना Sonu Sood भी चाहते हैं। आखिर इस मकसद को पूरा करने के लिए Sonu Sood हाथ मिला लेते हैं आशीष विद्यार्थी से और यहीं से शुरू होती है शाहिद कपूर और Sonu Sood की दुश्मनी। फिल्म के डायरेक्टर प्रभुदेवा ने एक बार फिर वैसी ही फिल्म बनाने की कोशिश की है जैसी फिल्म बनाने के लिए वह जाने जाते हैं। वैसा ही साउथ इंडिया के स्टाइल का एक्शन, वैसे ही लाउड डायलॉग्स, वैसे ही बीच बीच में कॉमेडी के तड़के और वैसे ही तड़कते भड़कते डांस नंबर। फिल्म का संगीत पहले ही हिट हो चुका था। फिल्म के कई डायलॉग्स भी मशहूर हो चुके थे। एक्टिंग के साथ साथ शाहिद कपूर ने डांस भी अच्छा किया था। उधर सोनाक्षी सिन्हा ने भी भरपूर कोशिश की थी शाहिद कपूर के साथ अच्छी केमिस्ट्री बनाने की। वैसे ना फिल्म की कहानी में कुछ नयापन है और ना फिल्म की मेकिंग में। आजकल ऐसा एक्शन भी बॉलीवुड की ज़्यादातर फिल्मों में नजर आता है, लेकिन जो भी इस तरह की मसाला फिल्में देखना पसंद करते हैं वह आर राजकुमार को एक बार देख सकते हैं।
आर राजकुमार एक 2013 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन ड्रामा फ़िल्म है, जिसे प्रभुदेवा द्वारा लिखित और निर्देशित किया गया है। फ़िल्म में Shahid Kapoor Sonakshi Sinha और Sonu Sood हैं। मिश्रित से नकारात्मक स्वागत के बावजूद यह फ़िल्म दुनिया भर में 100 करोड़ रुपए की कमाई के साथ बॉक्स ऑफ़िस पर सफल साबित हुई थी। इस फ़िल्म का निर्देशन किया था प्रभु देवा ने। ये लिखी गई थी प्रभु देवा और सुनील कुमार अग्रवाल, रवि एस सुंदरम और सिराज अहमद के द्वारा। ये निर्मित की गई थी विकी रजनी और सुनील लुल्ला के द्वारा। इसमें अभिनेता थे Shahid Kapoor Sonakshi Sinha और Sonu Sood. इसका छायांकन किया है मोहना कृष्णा ने। ये संपादित की गई है बल्लू सलूजा के द्वारा। इसमें संगीत दिया है प्रीतम संदीप चौटा ने। उत्पादन कंपनी है अगली पीढ़ी की फ़िल्में। ये वितरित की गई थी इरोज नाउ इंटरनेशनल कंपनी के द्वारा। ये रिलीज़ हुई थी 6 दिसंबर 2013 को। यह मूवी 146 मिनट की है। भारत में हिंदी भाषा में रिलीज़ हुई थी। इस फ़िल्म का बजट था अड़तीस करोड़ रुपए और इसकी कुल कमाई हुई थी 100 करोड़ रुपए। तो आइए जानते हैं इस फ़िल्म की कहानी के बारे में। रोमियो यानी राजकुमार एक लक्ष्यहीन युवा है, जो एक छोटे से शहर धरतीपुर में आता है, जिसका नाम शिवराज गुर्जर और उसके कट्टर दुश्मन मणिक परमार नाम के दो ड्रैगन बैरन हैं, जो अजीत ताका नाम के माफिया डॉन द्वारा नियंत्रित है, जो हांगकांग में काम करता है। राजकुमार शिवराज के लिए काम करना शुरू करता है, लेकिन उसका जीवन हमेशा के लिए बदल जाता है, जब वह सुंदर शिक्षित चंदा पर ताली बजाता है। उसके लिए अज्ञात चंदा एक अनाथ है, जिसे उसके चाचा मणिक परमार ने पाला है। चंदा राजकुमार के आकर्षण में पड़ जाती है। जैसे ही उनका प्यार पनपने वाला था, सिराज ने चंदा को प्रार्थना करते हुए पानी से निकलते हुए देखा और उसके गीले शरीर की लालसा की। इस बीच वह परमार के साथ समझौता करता है और परमार चंदा की इच्छा के विरुद्ध चंदा की शादी शिवराज से करने का फैसला करता है। गुस्से में राजकुमार शिवराज के आदमियों की पिटाई करता है और उसे चुनौती देता है कि वह शिवराज के सामने चंदा से शादी करेगा। शिवराज चंदा को प्रभावित करने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन असफल होता रहता है। चंदा एक दिन क्रोधित हो जाती है और राजकुमार के साथ शिवराज को चुनौती दे देती है। वह कहती है कि वह अपने कपड़े खुद उतारेगी अगर शिवराज राजकुमार को हरा देगा। गुस्से में शिवराज राजकुमार को उसके पालतू पुलिस अधिकारी द्वारा मुठभेड़ में मारने की योजना बना रहा है, लेकिन बदले में उसे एक चौंकाने वाला आश्चर्य होता है जब यह पता चलता है कि राजकुमार वास्तव में डॉन के अजीत टक्का के लिए काम करता है और उसे केवल ड्रग कार्टेल को संभालने के लिए धरतीपुर भेजा गया था, जिसके लिए शिवराज और परमार दोनों निष्ठा रखते हैं। राजकुमार ड्रग्स से भरे शिवराज के ट्रक को पकड़ लेता है और टाका तक ले जाता है। शिवराज का चोरी हुआ ट्रक टक्का को देने के बाद पता चलता है कि ट्रक खाली था। घटनाओं के एक मोड़ में यह पता चलता है कि शिवराज और टक्का ने हाथ मिलाया था और जानबूझकर राजकुमार को खाली ट्रक चुराया था और जानबूझकर राजकुमार को खाली ट्रक चुराया था।
सिराज ने राजकुमार को बेरहमी से मार डाला और उसके आदमियों ने उसे दफना दिया। शिवराज चंदा के साथ अपनी शादी का जश्न शुरू करता है। केवल अभी भी जीवित राजकुमार द्वारा बाधित किया जाता है, जिसे सिराज के गुर्गे कमर अली द्वारा दफनाए जाने के बाद बचाया गया दिखाया जाता है। शिवराज के आदमी पीछे हट जाते हैं क्योंकि वे अब राजकुमार के दोस्त हैं, इसलिए दोनों के बीच आमने सामने की लड़ाई होती है। अधिकांश लड़ाई के लिए शिवराज राजकुमार को पछाड़ देता है। अंत में राजकुमार शिवराज को गले में पावर पंच से मारता है और बाद में डॉन टक्का को सिरेमिक टाइल से मार देता है। हत्या के बाद वह चंदा से शादी करता है। फ़िल्म कमर अली के नेतृत्व में सभी पुरुषों के साथ परमार और शिवराज के शेष सहयोगी की पिटाई के साथ समाप्त होती है, जबकि एक गंभीर रूप से घायल राजकुमार और चंदा खुशी से हाथ में हाथ डाले चल देते हैं। इस मूवी में रोमियो यानी राजकुमार के रूप में थे Shahid Kapoor Sonakshi Sinha ने इसमें चंदा का किरदार निभाया था। शिवराज गुर्जर के रूप में थे Sonu Sood, मणिक परमार के रूप में थे आशीष विद्यार्थी, असरानी पंडित के रूप में थे, कमर अली के रूप में थे मुकुल देव, अजीत टाका के रूप में थे श्रीहरि, पूनम झावर बिंदु के रूप में थी, अशोक सामर्थ्य इंस्पेक्टर के रूप में थे, जीवी सुधाकर नायडू के रूप में थी, चतुर सिंह के रूप में थे विजय पाटकर। फ़िल्म में सोनाक्षी सिन्हा ने कुछ सीन किए थे। चार्मी कौर ने जून 2013 में फ़िल्म के लिए आइटम गीत गंदी बात के लिए शूटिंग की।